हेलो बच्चों, तो अब हम करेंगे वन पॉइंट फाइव का इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन पार्ट में हम इसका देखेंगे सबसे पहले कि अब जब कभी भी हम irrational numbers और rational numbers पे ऑपरेशंस अगर करें, सर्जरी नहीं ऑपरेशंस अगर हम करें तो क्या रिजल्ट्स आते हैं हमारे। ओके, तो सबसे पहले हम बात करेंगे अगर मैं किसी भी दो irrational numbers को पकड़ के उनको प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दूं तो क्या आंसर आएंगे हमारे। तो ये देखो, इसका सिंपल सा फंडा है, अगर आप किसी भी दो irrational numbers को दो irrational numbers का ऑपरेशन करोगे तो आपका आंसर हमेशा या तो रैशनल आएगा या फिर irrational भी आ सकता है। ओके, एग्जाम्पल ले लेते हैं इसमें। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने root two multiply root two किया, बेटा रूट टू जो दोनों के दोनों आपके irrational numbers हैं, अगर आपको उनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका टू आंसर आ गया, और टू क्या है, एक रैशनल नंबर है जिसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में डिनोट कर सकते हैं। ओके, अब इसके बाद आते हैं, कभी भी अगर आप, हमने पहले भी ये चीज पढ़ी थी कि अगर आप दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई डिवाइड प्लस या माइनस करोगे आपको हमेशा एक रैशनल नंबर मिलेगा। ठीक है, कैसे देखो, माइनस फाइव मैंने ले लिया एक रैशनल नंबर, अब इस पे मैंने मल्टीप्लाई कर दिया माइनस टेन, दोनों के दोनों हमारे रैशनल नंबर ही हैं, आपका आंसर आ जाएगा fifty. Okay, five ten fifty, minus minus plus होता है, फाइन। तो ये आ गया आपका फिफ्टी। अब देखो, आपने दो रैशनल नंबर्स आप कोई भी ले लो, कभी भी उनका कोई भी ऑपरेशन करो आपको हमेशा एक रैशनल नंबर ही मिलेगा आंसर में। अब आते हैं रैशनल और irrational की बात, जहां खिचड़ी बनती है इनकी। अब भैया मैंने बताया था कि दोनों भाई थे, दोनों बिछड़ गए थे। अब देखो यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि कभी भी आप अगर रैशनल और irrational का ऑपरेशन करो तो आपको हमेशा एक irrational नंबर ही मिलेगा। कैसे, ये देखो, आपको यहाँ पे एक नए तरह के कुछ irrational numbers देखने को भी मिलेंगे जो अभी तक नहीं देखे थे। अभी तक हमने कौन से देखे थे, root two, root three, root या पाई, पाई देख लिया ज्यादा से ज्यादा बस। यहाँ पे देखो क्या होता है, अगर मैं एक रैशनल नंबर लूँ, यानी मैंने मान लिया टू, ओके, मैंने इसमें प्लस किया रूट थ्री, तो बेटा मेरा answer two plus root three आएगा। ठीक है, क्योंकि ये रूट थ्री है और ये टू है, आप इनको ऐड नहीं कर सकते डायरेक्टली अनटिल अनलेस आप रूट थ्री की वैल्यू निकालो और फिर उसमें टू ऐड करो। ओके, बट फर्दर ये नहीं होंगे। तो बेटा टू प्लस रूट थ्री जो है आपका, ये भी एक तरह का irrational नंबर है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल, अगला एग्जाम्पल क्या हो जाएगा हमारा, टू मल्टीप्लाई रूट फाइव ले लो, तो बेटा टू आपका रैशनल नंबर है और रूट फाइव आपका irrational है। हमने एक नंबर लाइन डिनोट किया था इसे पिछले वीडियोस में, याद हो तो। तो आपका यहाँ पे आंसर जो आएगा वो आएगा आपका, सॉरी, आपका आंसर आएगा बेटा two root five. Okay, two multiply root five, root को जरा अच्छे से लिख दूं तो आपका आंसर आएगा टू रूट फाइव। तो आपका जो टू रूट फाइव है वो भी आपका एक irrational नंबर है। ओके, ये भी आपका एक इरेशनल नंबर है अगर आप इसे करोगे कैलकुलेट तो। तो इस तरह हमने देखा कि कैसे आप अगर रैशनल नंबर और irrational नंबर के ऑपरेशंस करते हो किस तरह उनका आंसर आता है। ये एक बहुत ज़्यादा मैंने एक बेसिक मतलब आपको सम अप करके दे दिया सब कुछ, इंट्रोडक्शन पार्ट जो भी है उस एक्सरसाइज वन पॉइंट फाइव से पहले का। आपको केवल इस चीज़ को मेमोराइज करना, मेमोराइज भी नहीं करना, आपको एक तरह से समझना है खाली इसे। अब हम करेंगे एग्जाम्पल्स, फाइन। तो अब हम करेंगे एग्जाम्पल शुरू, फटाफट से तीनों एग्जाम्पल्स ncert के लगाएंगे एक एक करके धड़ाधड़। सबसे पहले आएगा हमारा एग्जाम्पल थर्टीन। थोड़ा एग्जाम्पल थर्टीन है हमारा, add two root two plus five root three and two root two minus three root three. इतने सारे रूट आ गए। चलो एक एक करके सारे रूट को पकड़ेंगे और निकालेंगे इन सबको। सबसे पहले आपका आएगा यहाँ पे सॉल्यूशंस लिख लो, नहीं तुम कंफ्यूज ना हो जाओ बाद में, ठीक है। तो सबसे पहले थर्टीन का ही सॉल्यूशन देखो। सबसे बड़ा सिंपल फंडा बता रहा हूँ कैसे करना है, कभी कंफ्यूजन नहीं होगी, ओके, कभी कंफ्यूजन नहीं होगी, ध्यान रखो। इनको थोड़ा अलग कर लेते हैं, ये डिजाइन तो बड़े अच्छे बनाता हूँ मैं, है ये लो, ठीक है। चलो सॉल्यूशन थर्टीन करते हैं। सबसे पहले add two root two root two plus five root three plus root two minus three root two. बड़ा सिंपल सा फंडा है। यहाँ पे तुम्हारा कंसेप्ट आता है लाइक और अनलाइक टर्म्स का, फाइन। मतलब उसी तरह का एक फंडा आता है। जैसे हमें पता था कि लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स में हम, अगर मैं बताऊं तुम्हें तो, तो बेटा थ्री ए और फाइव बी को ऐड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? दोनों के दोनों अनलाइक टर्म्स हैं। अनलाइक कैसे हैं? इनके वेरिएबल्स अलग हैं, ओके। बट अगर मैं बोलूं तुम्हें कि थ्री ए और फाइव ए को प्लस करो तो तुम लिख दोगे एट ए, क्योंकि ये लाइक टर्म्स हैं। लाइक टर्म्स में क्या होता है, वेरिएबल सेम होते हैं, ओके। तो यहाँ पे तुमने एट ए लिख दिया। अब देखो ये सेम कंसेप्ट तुम्हारा यहाँ आएगा। तुम यहाँ पे सबसे पहले तुम्हें रूट टू रूट टू दिख रहा है जो, इनको उठा के एक साथ ले आओ, सिंपल सा फंडा। तो बेटा अगले स्टेप में तुम करो two root two plus root two plus five root three तुम्हारा आएगा और माइनस थ्री रूट थ्री। अब इसका फायदा क्या हुआ देखो, तुम्हारे दोनों के दोनों रूट टू एक साथ आ गए, दोनों के दोनों रूट थ्री एक साथ आ गए। अब इसके बाद करना है तुम्हें सॉल्व, क्या कैसे करना है देखो। अब इसमें से क्या करोगे तुम, रूट टू कॉमन निकालोगे, तुम्हें दिख रहा है, और यहाँ बचा तुम्हारा टू प्लस वन। करा क्या मैंने दोबारा देखो, ये जो तुम्हारी टर्म थी, ओके, इस टर्म में से मैंने रूट टू कॉमन निकाल लिया। अब जिसको कॉमन निकालना नहीं पता क्या होता है तो सुनो बात ध्यान से, फिर तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम्हें तुम्हें दिख रहा है कि इन दोनों टर्म्स में रूट टू एक जैसा है, सेम है, ठीक है, तो उसको तुम निकाल लो। अब तुमने अगर देखो टू रूट टू में से रूट टू निकाल दिया, कितना बचा, टू बचा। और अगर रूट टू में से तुमने रूट टू निकाल दिया, मतलब निकालना मतलब होता है डिवाइड करना, हम उसे लेमैन में कहते हैं निकाल देना यूजुअली, ठीक है। तो रूट टू में से रूट टू निकाला तो बचा तुम्हारा वन। इस तरह से कॉमन निकाला जाता है, ध्यान रखना, हमेशा डिवाइड कर लो, जिसको तुम कॉमन निकाल रहे हो उसको डिवाइड कर लो उन दोनों से, तो तुम्हारा नीचे आंसर आ जाएगा कि तुम्हारा बचा क्या आंसर। तो बेटा देखो मेरा टू प्लस वन बच गया, यहाँ पे मैं क्या निकालूंगा कॉमन, रूट थ्री, तो मेरा बच गया फाइव, यहाँ से मेरा बचा फाइव माइनस थ्री, ओके, फाइव माइनस थ्री। अगला स्टेप बड़ा सिंपल सा, root two, two plus two plus one क्या होता है थ्री, तो ये हो गया मेरा three root two, okay, plus five minus two, five minus three, ये हो जाएगा आपका टू रूट थ्री। फाइन। अब देखो यहाँ पे आके आपका रूट टू और रूट थ्री ऐसे ऐड नहीं हो सकता डायरेक्टली। दो तरीके हैं, या तो आप रूट थ्री की डेसिमल वैल्यू निकालो, उसको टू से मल्टीप्लाई करो, फिर यहाँ से रूट टू की डेसिमल वैल्यू निकालो, उसको थ्री से मल्टीप्लाई करो और फिर प्लस करो। दूसरा तरीका, इसको यहीं छोड़ दो, कौन सा बढ़िया है, छोड़ने वाला बढ़िया है, ठीक है, मार्क्स किसी में नहीं कटेंगे, चिंता मत करो। तो यहाँ पे तुम इसको यहीं पे आंसर छोड़ दोगे तो तुम्हारा आएगा three plus root two plus two plus root three. अब अगला क्वेश्चन करते हैं हम। तो बेटा आपके अगले दो क्वेश्चन बड़े सिंपल से हैं, पहला हमारा हो गया टक, दूसरा करते हैं आप six root five by two root five. देखो कुछ नहीं करना आपको, सॉल्यूशन कौन सा है ये फोर्टीन, फिर तुम कंफ्यूज हो जाओगे। Six root five, six root five multiply two root five, देखो टू रूट फाइव आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इसमें बड़ा सिंपल सा फंडा है, रूट को रूट से मल्टीप्लाई करो, नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करो। देखो कैसे, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व मल्टीप्लाई। अब एक बात बताओ मुझे जरा सोच के, तुम अगर दो रूट फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा, रूट ही आएगा, ठीक है, सॉरी फाइव ही आएगा, फाइव आया। अब किसी को समझ ना आया हो कि फाइव कैसे आया तो एक बार मैं दोबारा समझा देता हूँ यहाँ पे। देखो अगर मैं लिखूं five twenty five equal to five का स्क्वायर, फाइन। अब मैं दोनों साइड रूट कर दूं तो ये हो जाएगा root twenty five equal to root five का स्क्वायर, समझ आया। अब यहां से क्या होगा, इस रूट से ये स्क्वायर हट जाएगा। तुमने ये चीज पढ़ी होगी एट्थ क्लास में जब तुम्हारा स्क्वायर और स्क्वायर रूट्स का चैप्टर था, फाइन। तो बेटा ये तुम्हारा आ गया रूट ट्वेंटी फाइव, तो रूट ट्वेंटी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, फाइव होती है। ऐसे ही अगर मैं बताऊं मुझे, अगर मैं रूट ट्वेंटी फाइव को into root twenty five multiply करूंगा तो ये दो रूट हैं, ये आपस में मल्टीप्लाई कैंसिल आउट हो जाएंगे और ये हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फाइव। क्यों? क्योंकि बेटा फाइव होता है, फाइव को तुम अगर दो बार मल्टीप्लाई कर दोगे तो तुम्हारा ट्वेंटी फाइव आंसर आएगा, ठीक है। तो I hope तुम्हारा ये डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी डाउट है तो तुम मेरी एट्थ क्लास की वीडियो की सेक्शन में जाके देख सकते हो। अब आते हैं ट्वेल्व इंटू फाइव पे। ट्वेल्व फाइव से कितना होता है, सिक्सटी। खत्म क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिवाइड करना है एट रूट फिफ्टीन और इसको करना है divide eight root fifteen और टू रूट फाइव। तो बेटा eight root fifteen and two root five, उस साइड करते हैं इसे। देखो एट रूट फिफ्टीन हो गया बेटा आपका, इसको इस तरह लिखोगे आप एट रूट फिफ्टीन, इसी तरह लिखते हैं हम हमेशा, upon two root five, two root five, fine. अगला स्टेप ये, इसके बाद कुछ नहीं करना आपको, रूट फिफ्टीन जो है इसको स्प्लिट कर दो। कभी भी आपके पास ऐसी ऐसी सिचुएशंस आ रही है ना, हमेशा जो भी रूट में बड़े नंबर है उनको स्प्लिट कर दो, स्प्लिट फैला दो उन्हें। ओके, स्प्लिट कैसे करना है देखो, स्प्लिट नहीं स्प्लिट, स्प्लिट करने बैठ जाओ तुम, fifteen होता है फाइव इंटू रूट थ्री हो गया। अब देखो टू रूट फाइव नीचे वही था, अब कटाकट कटेंगे, देखो कैसे, टू कटा फोर, अरे बढ़िया ये कटा ये, अब मेरा बचा फोर रूट थ्री, खत्म। ठीक है, तो ये था तुम्हारा वन पॉइंट फाइव का इंट्रोडक्शन। I hope ये तुम्हें क्लियर हो गया हो। और अब भी कोई टॉपिक्स अगर बच रहे हैं इस चैप्टर के तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। कोई भी क्वेश्चन का डाउट आ रहा हो उसको भी कमेंट करो। Okay fine, so I hope this was clear. That's it, take care.